मैं स्टार्ट अप हूँ नई उर्जा और नए उत्साह के साथ बदलते भारत की मैं बढ़ती ताकत हूँ वो भारत जो अनंध संभावनाओं और नवाचार की भूमी है आज भले ही मेरा नाम सभी जानते हैं पर एक दशक पहले मुझे कोई नहीं पहचानता था पर आज भारत की रगों में जिद है हर सपने को पूरा करने की आस्मान की बुलंदियों पर पहुँच कर सूरज को भी चुनोती देने की तभी तो आज देश भर में एक लाख तेईस हजार स्टार्ट अप भारत के सामर्थि की कह रहे हैं नवीन कहानी लगभग तेरा लाख नौकरियों और रोजगार के द्वार भी तो खुले हैं छेसो सत्तर से अधिक जिलों तक मैं पहुच चुका हूँ युवा शक्ती नारी शक्ती की मैं मजबूत हुंकार हूँ भारत के टीर टू और टीर थी शेहरों में भी मैं आस्मान चुने की जिद लिए नई उर्जा के साथ थड़क रहा हूँ स्टार्ट अप इंडिया की यात्रा बहुत ही प्रेरना दायक रही है वर्ष 2016 में स्टार्ट अप इंडिया लॉंच हुआ और स्टार्ट अप इको सिस्टम को बूस्ट करने के लिए फंड अफ फंड योजना शुरू हुई और फिर साल दर साल इससे नई उपलब्धियां जुरती गए साल दोहजार चौबीस में डिजिटल मैप्स की शुरुआत हुई अभी हाल ही में भारत स्टार्ट अप इको सिस्टम रजिस्ट्री यानि भासकर की शुरुआत हो चुकी है जिसके माध्यम से स्टार्ट अप इको सिस्टम में विविद प्रकार के स्टेक होल्डर्स को एक साथ लाया जाएगा स्टार्ट अप की जोश, उमंग और कुछ कर गुजरने के मजबूत संकल्प से भरी ये यात्रा अब बनी है साक्षी तीन दिनों के स्टार्ट अप महा कुम्ब की जिसमें शामिल हुए हैं ये अपनी तरह का पहला आयोजन है जिसमें स्टार्ट अप, निवेशक, इंक्यूबेटर्स, एक्सेलरेटर्स और कई सेक्टर्स के इंडस्ट्री लीडर्स सहित भारत के पूरे स्टार्ट अप एकोसिस्टम को साथ लाया गया जहां दुनिया ने देखी विकसित भारत की और बढ़ रहे भारत की एक और उची छलांग और दुनिया के सबसे बड़े स्टार्ट अप एकोसिस्टम बनने की ओर बढ़ रहे भारत का विरात संकल्ब